आज हम बात करेंगे एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय, आंतरिक शांति और सकारात्मकता। आंतरिक शांति यानी अंतरिक्ष शांति एक अनमोल धरोहर है जिसे हम सभी ढूंढते हैं। यह केवल संघर्ष की अनुपस्थिति नहीं है, बल्कि मन की एक स्थिति है जहां शांति और स्थिरता निवास करती है। हम सभी अपने व्यस्त जीवन में इतने व्यवस्थित होते हैं कि हम अपनी आंतरिक शांति खो बैठते हैं। लेकिन कैसे हम इसे वापस पा सकते हैं, इस पर हमारे साथ एक छोटी सी गाइड मिलेगी। ध्यान एक बहुत ही प्राचीन और शक्तिशाली साधना है जो हमें अपने मन को शांत और स्थिर रखने में मदद करती है। सकारात्मकता यानी सकारात्मक सोच एक और महत्वपूर्ण हिस्सा है हमारे अंतरिक्ष शांति के। सकारात्मक विचार हमारे मन को साफ रखते हैं और हमें हर मुश्किल का सामना करने में मदद करते हैं। रोज की तरह हमारे विचार भी हमारे जीवन को प्रभावित करते हैं। दैनिक प्रतिज्ञान या खुद पर विश्वास बढ़ाने के लिए हम एक छोटी सी अमल शुरू करेंगे। प्रकृति से जुड़ना भी एक बहुत ही सुंदर तरीका है आंतरिक शांति पाने का। कुछ समय अपने दिन में निकलकर बाहर जाएं, हरित परिवर्तन में और महसूस करें हमें शांति को। तो दोस्तों, अंत में कहना चाहेंगे कि आंतरिक शांति और सकारात्मकता हमारे अंदर ही है, बस हमें ढूंढना पड़ता है। इस सफर में हम एक दूसरे का साथ देंगे और साथ ही अपने जीवन में शांति और खुशी को भी महसूस करेंगे। अगर आपको ये video पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले video में।